गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जावा के एक फीचर जिसका नाम है generics के बारे में, और क्यों आप लोग generics को इस्तेमाल करेंगे मैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को समझाऊंगा और आप लोगों को फिर पता चलेगा कि generics जावा में क्यों ऐड किए गए थे। तो यहाँ पर मैंने आप लोगों के लिए नोट्स लिखे हुए हैं और ये नोट्स आप लोगों को इस वीडियो के एंड में मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, लिंक एक वहाँ पर मिल जाएंगे डाउनलोड करने के लिए। Java generics was introduced from J D K five point O onwards. जो generics थे जावा में वो 5.0 ऑनवर्ड्स इंट्रोड्यूस किए गए थे। बहुत ज़्यादा सिमिलर है, अगर आप लोग सी प्लस प्लस जानते हैं by any chance C plus plus template से काफ़ी सिमिलर है, but not exactly the same, और उसका एक रीज़न है मैं आप लोगों को बताऊंगा। बट अगर आपको सी प्लस प्लस नहीं आती तो नथिंग टू वरी अबाउट, क्योंकि यार आप फ्रॉम फ्रेश स्टार्ट कर सकते हो। यहाँ पर ये कॉन्सेप्ट generics का जो कि मैं आप लोगों को जावा के लिए बताऊँगा। तो यहाँ पर देखो मैं राइट क्लिक करके एक मैं यहाँ पर नई फाइल बनाऊँगा, बट उससे भी पहले अगर आपने ये playlist एक्सेस नहीं करी तो ज़रूर करना है। यहाँ पर क्लिक करके बुक मार्क और यहाँ क्लिक करके सेव, और 110वें वीडियो के लिए मैं यहाँ पर फाइल बनाऊंगा। मैं सिंपली यहाँ पर राइट क्लिक करूँगा, न्यू जावा क्लास बनाऊंगा और मैं लिखूंगा यहाँ पर सी डब्ल्यू एच अंडरस्कोर एक सौ दस और यहाँ पर मैं लिखूँगा अपनी generics डॉट जावा। ठीक है, हमेशा की तरह एक मेन मेथड तो यहाँ पर बना ही लूँगा, और मेन मेथड बनाने के साथ साथ यहाँ पर मैं क्या करूँगा, आप लोगों को एक एरे लिस्ट बनाकर बताऊंगा। आप लोगों ने एरे लिस्ट के बारे में सुना होगा और एरे लिस्ट जो है वो हम लोगों ने काफ़ी इस्तेमाल करी है। मैं यहाँ पर आप लोगों को ए एल के नाम से एक एरे लिस्ट बना के दिखाऊंगा। वैसे अगर आप लोग एरे लिस्ट ए लिखते हैं तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली एक नाम आपको इंटेलिजे देता है। ये चीज़ आपको एंड्रॉयड स्टूडियो में भी देखने को मिलती है, जो कि बहुत कन्वीनियंट है कि एक नाम आप लोगों के लिए ऑलरेडी ये रेडी करके रखता है। जैसे कि यहाँ पर एरे लिस्ट कैपिटल ए से अगर आप स्टार्ट करो तो क्लास का नाम है, और ये एक नाम इसने आप लोग को दे दिया इज इक्वल टू, आप लोग अगर न्यू लिखोगे और ए आर लिखोगे और सेमी कॉलन लगाओगे, सीधे एंड में आपके जाके सेमी कॉलन लगता है। इंटेलिजे आइडिया जैसी आईडी को इस्तेमाल करने का यही फ़ायदा है। अब मैं यहाँ पर अपनी जो बात है उसको मैं पूरा करते हुए मैं यहाँ पर एरे लिस्ट डॉट ऐड करूँगा और इसके अंदर मैं ऐड करूँगा एक स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट, और मैं यहाँ पर लिखूँगा एस टी आर वन, और इसके बाद मैं एंड में सेमी कॉलन लगाऊंगा और एरे लिस्ट डॉट ऐड यहाँ पर मैं 54 को ऐड करूँगा और एरे लिस्ट डॉट ऐड मैं यहाँ पर 643 को ऐड करूँगा। मैंने यहाँ पर तीन आइटम्स ऐड कर दिए अपनी एरे लिस्ट के अंदर। अब मैं क्या करूँगा, इन तीन आइटम्स को ऐड करने के बाद आप लोग देखो मैं यहाँ पर क्या करूँगा। मैं यहाँ पर सिंपली लिखूँगा int a is equal to, आप ध्यान से देखना मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं कहूँगा int a is equal to array list dot get और यहाँ पर मैं 2 लिख दूंगा, यानी कि array list dot get two का क्या मतलब है, 0 1 2, मैं इस एलिमेंट की बात कर रहा हूँ, इसके अंदर क्या है, एक इंटीजर है। बट जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर एक रेड रेड लाइन आ रही है, यानी कि कंपाइलर कह रहा है कि ये एक एरर है। कह रहा है कि यार जो एरे लिस्ट डॉट गेट है वो आपको एक ऑब्जेक्ट रिटर्न कर रहा है, लेकिन आपको एक्चुअल में एक इंटीजर चाहिए। लेकिन मैं कह रहा हूँ कि यार मैंने एक इंटीजर ही रखा हुआ है अपने एरे लिस्ट के अंदर। कंपाइलर कह रहा है नहीं यार मुझे नहीं पता ये इंटीजर है, मुझे कैसे पता चलेगा ये इंटीजर है, तुमने तो सिंपली एरे लिस्ट बनाई, मुझे तो नहीं पता है कि एक इंटीजर तुम इसमें रखने वाले हो। तुम कभी स्ट्रिंग रख देते हो, कभी तुम इंटीजर रख देते हो, अगर तुम्हारी मर्जी आएगी, तुम्हारा कोई भरोसा नहीं है, तुम तो यार यहाँ पर इस तरह से कोई दूसरा ऑब्जेक्ट भी रख सकते हो। तुम कह सकते हो एरे लिस्ट डॉट ऐड और न्यू स्कैनर, मतलब तुम्हारा कोई भरोसा थोड़ी ना है कोई, और तुम सिस्टम डॉट इन इस तरह से एक स्कैनर को डाल दो, तो यार तुम्हारा कोई भरोसा नहीं है, तो मैं कैसे मान लूँ कि एक इंटीजर है। मैं कह रहा हूँ जावा ये एक इंटीजर ही है, वो कहेगा मैं नहीं मान सकता, सॉरी। मैं कहूँगा ये लो मैं तुम्हें टाइप कास्ट कर देता हूँ, अगर तुम्हारा तुम्हें लगता है मैं झूठ बोल रहा हूँ तो ये लो टाइप कास्ट कर देता हूँ मैं। लेकिन इस टाइप कास्ट की क्या एक्चुअल में ज़रूरत थी? मैं कहूँगा इस टाइप कास्ट की ज़रूरत नहीं थी अगर आप इस एरे लिस्ट में सिर्फ इंटीजर रखना चाहते हैं। लेकिन अगर आप इस एरे लिस्ट में सिर्फ इंटीजर्स रखना चाहते हैं तो यहाँ पर आप लोग को प्रॉब्लम होगी, टाइप कास्टिंग करनी पड़ेगी, आपके कोड में अननेसेसरीली ये लाइन ऐड होगी। तो क्या कोई तरीका नहीं है जावा को बताने का कि यार मैं इस एरे लिस्ट में सिर्फ इंटीजर्स रखने वाला हूँ? वैसे अगर मैं इस प्रोग्राम को कंपाइल करूँ, मैं system dot out dot print L करके ए को प्रिंट करूँ, तो राइट क्लिक करके मैं रन करूँगा इसको, और आप लोग देखो मैं राइट क्लिक करके रन करूँगा तो 643 यहाँ पर प्रिंट हो गया है, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पर मैं टाइप कास्टिंग नहीं करता, मेरी बात को ध्यान से आप समझना, क्योंकि यहाँ पर मैं आप लोगों को बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ जो कि है generics को यूज़ क्यों करते हैं। यहाँ पर देखो इनकॉम्पैटिबल टाइप एरर आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे एक एरर देखने को मिल गया जो कि है इनकॉम्पैटिबल टाइप एरर, और वो मुझे इसलिए देखने को मिला क्योंकि मैंने यहाँ पर ये इंटीजर में इसको टाइप कास्ट नहीं किया था। तो कोई तरीका है इस एरे लिस्ट को बताने का कि मैं इंटीजर रखने वाला हूँ? अच्छा, अगर मान लो ये और ये नहीं होते, क्या तब मुझे एरर देखने को मिलता है इंटीजर हटाकर? द आंसर इज़ हाँ, मुझे देखने को मिलता है ये एरर। तो अगर मैं सिर्फ इंटीजर्स ऐड करना चाहता हूँ अपने एरे लिस्ट के अंदर, तो क्या मैं नहीं कर सकता डायरेक्टली? द आंसर इज़ हाँ, मैं कर सकता हूँ। कैसे कर सकता हूँ? द आंसर इज़ मैं कर सकता हूँ यहाँ पर इसको बताकर, मैं यहाँ पर इसको बता दूंगा कि यार मैं यहाँ पर एक इंटीजर रखने वाला हूँ, और मैं अगर यहाँ पर इंटीजर लिख दूँ तो ये इंट जो है, देखो इंटेलिजे ही बोल रहा है, ये इंट लिखना कोई ज़रूरी नहीं है, इंट इज़ रिडंडेंट, ठीक है। तो जेनेरिक का मतलब बेसिकली क्या होता है कि आप सप्लाई कर रहे हो कि कौन सा ऑब्जेक्ट आप लोग, किस क्लास का ऑब्जेक्ट आप लोग इस एरे लिस्ट के अंदर रखना चाहते हो। तो कभी भी हमें इस तरह का काम करना होता है तो हम जेनेरिक का यूज़ करते हैं। हम यहाँ पर सप्लाई कर देते हैं अपनी क्लास का नाम, जो कि हम इस जो ये क्लास है हमारी एरे लिस्ट इसके अंदर यूज़ करना चाहते हैं, और ये जो एरे लिस्ट है ये इस नाम के साथ, इस क्लास के नाम के साथ आइटम्स को प्रोसेस ऑटोमेटिकली कर लेगी। मोस्टली जावा में हम लोग generics को लिखते नहीं हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हम लिख नहीं सकते, मैं कह रहा हूँ मोस्ट ऑफ द टाइम्स हम लिखते नहीं हैं, लेकिन हम built in Java generic classes को यूज़ करते हैं, ठीक है। तो अगर मैं नोट्स में आऊँ तो मैंने आप लोगों के लिए चीज़ें बहुत अच्छी तरह से कोलेट करके लिखी हुई है। ये 5.0 से 5.0 से इंट्रोड्यूस किया गया था जावा में, और मैंने ये वाला जो एग्जाम्पल है इसको भी एक्सप्लेन किया है कि अगर आप इस तरह से लिख कर और इसमें ऐड करें एक इंटीजर, और इसके बाद आप इस इंटीजर को अगर प्रिंट करने की कोशिश करें या फिर एक इंटीजर वेरिएबल के अंदर स्टोर करने की कोशिश करें तो आपको बताया जाएगा कि आप ऐसा नहीं कर सकते। लेकिन अगर आप इसको टाइप कास्ट करके दे दें जावा को, तो जावा बोलेगा हाँ ठीक है, ये ठीक है। तो generics क्या करते हैं, आपको बग ना आए आपके प्रोग्राम में, आपको बग से बचाते हैं और टाइप सेफ्टी को इन्हेंस करते हैं। बग से कैसे बचाते हैं, किस तरह का बग आ सकता था आपके प्रोग्राम में, यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। अगर मान लो यहाँ पर मैंने एक एरे लिस्ट बनाई होती, मैं ये इंटीजर हटा रहा हूँ एक बार के लिए यहाँ से, मान लो मैंने इस तरह की एरे लिस्ट बनाई होती और मैंने यहाँ पर कहा होता int a is equal to array list dot get zero, ठीक है, मैंने array list dot get zero किया होता और इसको इंटीजर में टाइप कास्ट कर दिया होता। तो यहाँ पर आप लोग देखो कोई भी एरर मुझे देखने को नहीं मिल रहा है, कोई भी कंपाइल टाइम एरर मुझे देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन क्या ऐसा करना ठीक है, आप बताओ क्या ऐसा करना ठीक है? चलो रन करके देखते हैं। और जैसे आप इसको रन करके देखोगे आपको एक रन टाइम एरर मिलेगा। आपको ये बोला जाएगा कि यार आप स्ट्रिंग रख रहे हो यहाँ पर और उसके बाद आप कह रहे हो कि यहाँ पर इंटीजर रखा हुआ है, व्हाट इज़ दिस, ठीक है। तो आपको ये वाली लाइन एक रन टाइम एरर प्रोड्यूस करके देगी। तो यहाँ पर आपके प्रोग्राम में एक बग आ गया, लेकिन आपको पता नहीं चलेगा ये बग क्यों आया। ये बग एक्चुअल में आपके इस प्रोग्राम में इसलिए आया क्योंकि जो array list dot get zero जो है वो रिटर्न कर रहा है एक स्ट्रिंग टाइप, लेकिन आप उसको टाइप कास्ट करने की कोशिश कर रहे हो इंटीजर में। लेकिन जब आपका प्रोग्राम बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, ये तो एक बहुत सिंपल प्रोग्राम है, इसमें साफ साफ दिख रहा है कि क्या हो रहा है। मान लो आपका डेटा स्टोर में से किसी डेटाबेस वगैरह में से आ रहा है आपके ऑब्जेक्ट्स, और उसके बाद आप उन ऑब्जेक्ट्स को यहाँ पर प्रिंट कर रहे हो इस तरह से, और मान लो आप दो तीन और कॉम्प्लेक्स काम कर रहे हो, उस केस में क्या होगा? उस केस में आपको इस तरह के रन टाइम एरर्स अगर देखने को मिले तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि इन रन टाइम एरर्स की कॉज क्या है। और ऐसा जावा में बहुत बार होता है कि आप लोग का जो रन टाइम एरर है वो जो कह रहा है वो एक्चुअल कॉज तक आपको पहुंचाने में उतना समर्थ नहीं रहेगा। मेरे कहने का मतलब ये नहीं है कि जो एरर आपको दिखाया जाता है वो गलत होता है। मैं बस ये कहना चाहता हूँ यहाँ पर कि जो एरर आपको दिखाया जाता है वो होता तो सच है, वो जहाँ पर हो रहा है उस सिनेरियो के बारे में, उस लाइन के बारे में बात करता है, आपको ये नहीं बताता है कि उसका रूट कॉज क्या है। कभी-कभी उस एरर का रूट कॉज कुछ और ही होता है। तो इस तरह के बग से बचने के लिए हम लोग जावा generics को इस्तेमाल करते हैं। हम लोग यहाँ पर जो generics हैं एक बनाकर भी देखेंगे, मैं आप लोगों को एक क्लास बनाकर भी दिखाऊंगा generics की, किस तरह से generics आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं जावा में। और यहाँ पर एक चीज़ और मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ आगे बढ़ने से पहले generics के बारे में कि जो टाइप पैरामीटर है, यानी कि जो हमने यहाँ पर ये लिखा हुआ है, जैसे कि एरे लिस्ट हमने बनाई, यहाँ पर मैंने इंटीजर लिखा हुआ था इस तरह से। क्या आपको मालूम है मैंने इस तरह से इंटीजर क्यों लिखा और मैंने इंट क्यों नहीं लिखा? मैं ज़रा इसको अनकमेंट करूँगा ताकि सिर्फ इंटीजर्स हम लोग स्टोर करें इस एरे लिस्ट के अंदर। बाय the way अगर मैं अब स्ट्रिंग स्टोर करने की कोशिश करूँगा तो मुझे यहाँ पर एक एरर मिलेगा कि यार ये इंटीजर्स की एरे लिस्ट है, आप इसमें स्ट्रिंग नहीं डाल सकते, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि array list, array list is equal to new array list जब मैं कर रहा हूँ इंटीजर टाइप की एरे लिस्ट मैं बना रहा हूँ। मैं यहाँ पर मैं कंट्रोल डी करके आप लोगों को दिखाता हूँ, मैं कंट्रोल डी करके आप लोग को दिखाऊँ अगर, तो आप लोग देखो यहाँ पर मैं यहाँ पर इस तरह से इंट नहीं लिख सकता, दिस इज़ नॉट अलाउड, क्योंकि इंट क्या है, एक प्रिमिटिव डेटा टाइप है and doing this is not allowed in Java, ठीक है। तो ये चीज़ एक आप लोगों को मैं बताना चाहता था। मैं यहाँ पर इसको कमेंट करके यहाँ पर ये भी लिख दूंगा, this will produce an error, this Will produce an error. तो ये बात तो जो है हम लोगों को पता चल गई कि ये चीज़ जो है एरर प्रोड्यूस करेगी, ठीक है। सो यहाँ पर जो है हम लोग को ये बात समझ में आ गई है। अब हम लोग बात करेंगे कि किस तरह से हम लोग एक जेनेरिक क्लास बना सकते हैं जावा के अंदर। मैं यहाँ पर लिखूँगा क्लास और मैं इसका नाम माई जेनेरिक रख देता हूँ और मैं यहाँ पर इस तरह से एंगुलर ब्रैकेट्स का इस्तेमाल करूँगा। मैं यहाँ पर लिखूँगा टी वन, ठीक है, और मैं इस क्लास के अंदर एक कंटेंट को लिखूँगा। मैं यहाँ पर लिखूँगा int val is equal to 344, एक इंटीजर मैंने इसके अंदर बना दिया और यहाँ पर मैं लिखूँगा प्राइवेट टी वन टी वन, ठीक है। और उसी के साथ साथ मैं यहाँ पर एक कंस्ट्रक्टर बनाऊंगा जिसको मैं कुछ इस तरह से ऑल्ट इंसर्ट दबाकर भी बना सकता हूँ। मैं यहाँ पर कंस्ट्रक्टर लिखूंगा और मैं कहूँगा कि मैं यहाँ पर जो ये इंट है इसको और टी वन को इनिशियलाइज़ करना चाहता हूँ और this dot val is equal to val और this dot T one is equal to T one, और यहाँ पर फिर मैं इसको इनिशियलाइज इस तरह से नहीं करता हूँ, ठीक है। मैं ऑल्ट इंसर्ट दबाकर गेटर और सेटर भी बना सकता हूँ और यहाँ पर मैं इन दोनों के लिए गेटर और सेटर बना सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो गेटर और सेटर मैंने बना लिए हैं, यानी कि मैं वैल्यू को गेट और वैल्यू को सेट कर सकता हूँ, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे कि ये जो एरे लिस्ट है ये तो मैं कुछ प्रिंट कर नहीं रहा हूँ यहाँ पर, मैं यहाँ पर माई जेनेरिक और जी वन बना लूँगा, ठीक है। और जैसे कि आप लोग देख सकते हो मैंने सिर्फ माई जेनेरिक जी वन बनाया है। अब मैं लिखूँगा G one dot get T one, ठीक है। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, जी वन के अंदर मैं यहाँ पर एक कंस्ट्रक्टर की सहायता से मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से एक नया ऑब्जेक्ट भी बनाऊंगा, न्यू माई जेनेरिक, और इसके बाद मैं इसके कंस्ट्रक्टर की जो आर्ग्यूमेंट्स हैं उनको डाल दूंगा और मैं यहाँ पर लिख दूंगा ये ऑब्जेक्ट टी वन ले रहा है, यहाँ पर जैसे कि मैंने दिया हुआ है कि ये एक जेनेरिक टाइप का आर्ग्यूमेंट ले रहा है। मैं यहाँ पर सिंपली करूँगा क्या कि इसको एक स्ट्रिंग दे दूंगा, ठीक है। मैं यहाँ पर इसको एक स्ट्रिंग दे दूंगा और मैं यहाँ पर माई स्ट्रिंग लिखूंगा, और क्योंकि मैं यहाँ पर एक स्ट्रिंग दे रहा हूँ मैं यहाँ पर इस तरह से क्लास का नाम दे दूंगा स्ट्रिंग। तो this is a way to instantiate an object from a generic, ठीक है। अब मैं यहाँ पर लिखूंगा गेट टी वन। अब मैं यहाँ पर अगर कुछ इस तरह का काम करूँ, मैं यहाँ पर लिखूँ string a is equal to G one dot get T one और सेमी कॉलन लगाऊँ यहाँ पर कुछ इस तरह से, तो यहाँ पर शायद मैंने ए को ऑलरेडी यूज़ कर लिया है। मैं एस टी आर रख देता हूँ वेरिएबल का नाम, और इसके बाद में अगर system dot out dot print L N S T R करूँ तो मैं ऐसा कर सकता हूँ। मैं इसको रन करूँगा तो आप लोग देखो यहाँ पर कि जो एस टी आर वैल्यू जो कि मैंने यहाँ पर दी हुई है, और मैं यहाँ पर लिख दूँ कुछ इस तरह से इज़ माई स्ट्रिंग, और अब मैं इसको रन करूँ तो आप लोग देखो कि my string is my string यहाँ पर कुछ इस तरह से लिख कर आ गया है, ठीक है। सो आई होप कि आप लोग समझ गए कि किस तरह से ये चीज़ें काम करती हैं। मैंने यहाँ पर आप लोगों को एक जेनेरिक बना के दिखाया, उसी के साथ साथ मैंने एक ऑब्जेक्ट बना के दिखाया, और उस ऑब्जेक्ट को बनाने के बाद मैंने ये जो स्ट्रिंग थी इसको प्रिंट करके भी आपको दिखाया।
तो यहाँ पर आई होप कि आप लोग समझ चुके हैं इस बात को। अच्छा, अगर यहाँ पर मैं इंट लिख देता कुछ इस तरह से और मैं int S T R is equal to G one dot get T one करता तो मुझे यहाँ पर कंपाइल टाइम एरर मिलता कि यार ये संभव नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर गलती करने के चांसेस यूज़र के एंड से बहुत कम हो जाते हैं अगर आप generics को इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, एक चीज़ अब यहाँ पर और बताना चाहता हूँ कि जेनेरिक में आप एक से ज़्यादा क्लास टाइप्स दे सकते हैं। जैसे कि मैं अगर यहाँ पर टी वन और टी टू दोनों लिखूँ, मैं यहाँ पर टी टू को भी लिख दूंगा और उसी के साथ साथ जैसे जैसे मैंने टी वन के लिए जो जो काम किए हैं वही काम मैं यहाँ पर टी टू के लिए भी करूँगा। और यहाँ पर मैं ज़रा कुछ इस तरह से T two T two T two T two T two T two इस तरह से रिप्लेस कर दूंगा, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पर गेटर और सेटर बनाना चाहूँ टी टू के लिए, मैं अगर यहाँ पर ऑल्ट इंसर्ट करूँ और मैं गेटर एंड सेटर लिखूँ तो यहाँ पर इसने खुद डिटेक्ट कर लिया कि सिर्फ टी टू एक ऐसा व्यक्ति है जिसका गेटर और सेटर यहाँ पर नहीं रखा हुआ है। तो यहाँ पर मैंने गेटर और सेटर बनवा लिया। अब मैं यहाँ पर अगर स्ट्रिंग और इंटीजर यहाँ पर कुछ इस तरह से करता हूँ और उसके बाद मैं टी वन को स्ट्रिंग और टी टू को इंटीजर बना दूँ कुछ इस तरह से, तो ये यहाँ पर इस तरह से एक्सेप्ट कर लेगा। अगर मैं यहाँ पर लिखूँ string G one dot get T one और इसके बाद यहाँ पर G one dot get T two अगर मैं करने की कोशिश भी करता हूँ, मैं यहाँ पर बस आपको ये बता रहा हूँ, मैं करने की कोशिश भी करता हूँ अगर एस टी आर टू करके, तो यहाँ पर देखो मुझे एरर देखने को मिल रहा है और ये कह रहा है कि भाई यहाँ पर आपको इंटीजर देना ही होगा। तो अब मैं यहाँ पर इंटीजर दे सकता हूँ। यहाँ पर देखो इंटीजर, मैं यहाँ पर इसका नाम इंट वन रख देता हूँ just for the sake of proper naming. Int one is equal to G one dot get T two और यहाँ पर मैं इंट वन जो है ऐसे रख सकता हूँ, मुझे प्लस करके रखना चाहिए कुछ इस तरह से। अगर प्लस करके रखूँगा तो स्ट्रिंग के बाद जो है मेरा ये जो इंटीजर है वो प्रिंट हो जाएगा, जो कि 45 है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो प्रिंट हो गया है। तो this is how we use generics in Java. I hope आप लोगों को generics का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। बेसिकली हम क्या करते हैं, क्लास को सप्लाई करते हैं और classes. So we are simply passing classes to already defined classes, ठीक है। तो यहाँ पर माई जेनेरिक को हमने कहा कि भाई टी वन और टी टू दो क्लासेस हैं जिनके साथ हमें ऑपरेट करना है। अब कैसे ऑपरेट करना है ये मैंने माई जेनेरिक की डेफिनेशन के अंदर रखा हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने इसको रिटर्न टाइप के तौर पर भी यूज़ किया हुआ है, यानी कि जो गेट टी टू मेथड है वो टी टू टाइप का ऑब्जेक्ट रिटर्न करेगा। सो आई होप कि आप लोग जेनेरिक के बारे में समझ गए और आप लोगों को क्लियर हो गया जेनेरिक क्यों और कैसे यूज़ करते हैं। आने वाले वीडियो में हम लोग देखेंगे किस तरह से फाइल हैंडलिंग की जाती है जावा के अंदर। तो यार आप लोगों को फाइल हैंडलिंग वाला वीडियो कोई भी मिस मत करना। और अगर बाय एनी चांस आप लोगों ने यहाँ पर ये playlist एक्सेस नहीं करी है तो आप लोग जल्दी से डिस्क्रिप्शन से लिंक को ग्रैब कर सकते हैं और इस playlist को एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ क्लिक करके बुकमार्क ज़रूर कर लेना और यहाँ क्लिक करके सेव भी कर लेना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.